दोस्तों, द न्यूज़ बीक के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं। हेलो दोस्तों, मैं हूं समित चौहान और स्वागत है आपका द न्यूज़ बीक की इस खास पेशकश में। स्क्रीन पर आप सवाल देख रहे होंगे, supreme court पर चंद जातियों का कब्जा क्यों? ये वो सवाल है जो आज इस देश की राजनीति में, इस देश की आवाम के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए सबसे ज़रूरी सवाल बन गया है। इस वक्त सोशल मीडिया पर ये हैशटैग जो है ट्रेंड कर रहा है, hashtag casteist collegium. Collegium system जो कि जजों की नियुक्ति को लेकर होता है, वो अपॉइंटमेंट कैसे होगी, कौन जज बनेगा, इसको तय करने का एक, एक ग्रुप है जजों का, और वो खुद ही तय करता है कि किसको जज बनाया जाए। तो उसके खिलाफ सोशल मीडिया पर तमाम लोग Casteist_Collegium सिस्टम जो है वो हैशटैग के जरिए अपनी बात लिख रहे हैं और उस व्यवस्था का विरोध कर रहे हैं और सवाल उठा रहे हैं कि आखिर देश की सबसे बड़ी अदालत supreme court में सिर्फ चंद जातियों के जज ही क्यों हैं, बाकी जो बहुसंख्यक आबादी है एससी, एसटी, ओबीसी और साथ ही माइनॉरिटी समाज के जो व्यक्ति हैं उनको जज क्यों नहीं बनाया जाता, उनके लिए क्यों अपॉइंटमेंट्स नहीं होती, क्यों वो इस देश के राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में हिस्सा नहीं ले पा रहे हैं, क्यों आखिर कॉलेजियम के जरिए जज अपने रिश्तेदारों को जज बना रहे हैं और बहुसंख्यक आबादी एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी को देश की न्यायपालिका, देश के न्याय तंत्र से बाहर कर रहे हैं। तो उसका खुला विरोध आज हो रहा है। लोग सोशल मीडिया पर जमकर लिख रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा कि ये विरोध क्यों हो रहा है और किसने क्या कहा। सबसे पहले आपको मैं ट्विटर पर लेकर चलता हूं, दिखाता हूं कि लोग वहां पर क्या लिख रहे हैं। तो इस वक्त जब आप ट्विटर पर देखेंगे तो दूसरे नंबर पर ये ट्रेंडिंग लिस्ट में Casteist_Collegium ये हैशटैग जो है वो ट्रेंड कर रहा है और जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो सारे ट्वीट्स आएंगे निकल कर, जिसके ज़रिए लोग लिख रहे हैं कि क्यों ये व्यवस्था कॉलेजियम सिस्टम बहुत ही ख़राब है और इससे सिर्फ जजों के जो रिश्तेदार हैं, जो उनके जानने वाले लोग हैं, वही जज बन रहे हैं। ये प्रोफेसर दिलीप मंडल जो कि वरिष्ठ पत्रकार और लेखक हैं, उन्होंने ट्वीट किया है। आप इनके ट्वीट को पढ़ेंगे तो इन्होंने अभी देखिए यहाँ पर लिखा है कि CJI Ranganath Mishra's nephew Deepak Mishra became CJI, यानी जो रंगनाथ मिश्रा थे चीफ जस्टिस रहे और उनके फिर जो भतीजे हुए दीपक मिश्रा वो भी चीफ जस्टिस बन गए देश के। सीजीआई चंद्रचूड़ के बेटे वो भी सीजीआई, सीजीआई बन जाएंगे और जस्टिस एच आर खन्ना के नेफ्यू जो हैं वो भी सीजीआई बन जाएंगे और वेंकटरमैया के जो बेटी है वो भी सीजीआई बन जाएगी। ऐसा क्यों हो रहा है? तो ये दरअसल सवाल उठा रहे हैं उस व्यवस्था पे कि क्यों आखिर जजों के बच्चे ही जो हैं वो जज बनते जा रहे हैं और तमाम जो लोग हैं जो ये कहते हैं कि भाई न्यायपालिका में सबकी भागीदारी होनी चाहिए, वो इस हैशटैग के ज़रिए विरोध दर्ज करा रहे हैं। मैं आपको कुछ और ट्वीट्स पढ़ाता हूँ, लोगों के दिखाता हूँ कि किस तरह से जो है यहाँ पर लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं। नितिन मेश्राम है, supreme court के वकील हैं और एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने दरअसल एक लिस्ट जारी की है, उसमें बताया है कि किस तरह से कौन सी जाति के कितने जज हैं। तो इन्होंने बताया है कि जो नए अपॉइंटमेंट्स होने वाली है। दरअसल supreme court ने अभी एक नई लिस्ट भेजी है, जो कॉलेजियम सिस्टम है उसने एक नई लिस्ट भेजी है और उस लिस्ट में नौ जजों के अपॉइंटमेंट के लिए सरकार के पास जो है सिफारिश की है कि इनको जज बना दीजिए। उसमें तीन महिलाएं भी हैं, लेकिन उसमें भी दो ब्राह्मण महिलाएं हैं, एक खत्री महिला हैं, जो बहुजन समाज की महिला उसको भी भागीदारी नहीं मिले। तो वो लिस्ट क्या कहती है, वो लिस्ट मैं आपको बताता हूं कि नितिन मेश्राम की जो ये लिस्ट है वो क्या कहती है। उन्होंने लिखा है कि after nine new appointment Supreme Court will have eleven Brahmins, पांच बनिया, तीन खत्री, चार कायस्थ, पांच नॉन ओबीसी शूद्रा, दो एससी, एक ओबीसी और जीरो एसटी इंक्लूडिंग तीन ब्राह्मण और एक खत्री वुमेन। तो ये जो अभी इन्होंने नया जो अपॉइंटमेंट के लिए एक उन्होंने सिफारिश की है कॉलेजियम सिस्टम में, उसके बाद जो है नो अपॉइंटमेंट्स के बाद ब्राह्मण जो सबसे ज़्यादा होंगे वो supreme court में, तो उसका सवर्ण जातियों के लोग सबसे ज़्यादा होंगे, तो उसका विरोध हो रहा है। तो नितिन मेश्राम की इस लिस्ट को जब आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि supreme court में फ़िलहाल कुल 33 जज हैं और उसमें से अपर कास्ट जो है जिसकी जनसंख्या सिर्फ और सिर्फ पंद्रह फीसदी से कम है वो भी कंफर्म नहीं है। अगर जातिवार जनगणना हो तो पता चल जाए कि वो उससे भी कम है। उसमें 33 जजों में ब्राह्मण जज 11 हैं, वैश्य समुदाय से 8 जज हैं, क्षत्रिय 5 हैं, कायस्थ जो हैं वो 4 जज हैं, यानी टोटल जो है 28, 28 जज जो हैं वो supreme court में फिलहाल उन जातियों के हैं जिनकी आबादी महज पंद्रह फीसदी। और वहीं जो S C S T O B C minority के समाज के लोग हैं जिनकी आबादी पिचासी फीसदी से ज़्यादा है, उनमें देखेंगे आप तो ओबीसी का सिर्फ एक जज है जो अभी supreme court में इस नई अपॉइंटमेंट के बाद में रहेंगे। एससी शेड्यूल कास्ट के मात्र एक जज हैं, अभी नई अपॉइंटमेंट में एक और की सिफारिश हुई है तो कुल दो जज हो जाएंगे। वहीं मुस्लिम समाज से भी एक ही जज होगा और क्रिश्चियन जो है वो भी एक ही जज इसमें supreme court में होगा, यानी टोटल जो पिचासी फीसदी आबादी है उसके महज पांच जज ही supreme court में अपॉइंट होंगे। तो ये इस तरह की जो कंपोजिशन है supreme court की, उसको समझने की बात है कि जिनकी आबादी सबसे ज़्यादा है, पिचासी फीसदी से ज़्यादा जिनकी आबादी है, उनके महज पांच जज supreme court में होंगे। और शेड्यूल ट्राइब एसटी जो कि सबसे ज़्यादा असुरक्षित आदिवासी समाज है, उसका फिलहाल supreme court में एक भी जज नहीं है। और जो नई नौ, नौ लोगों की सिफारिश की गई है, रिकमेंडेशन की गई है, उसमें भी किसी एसटी जज के लिए सिफारिश नहीं की गई है कि उसको supreme court में जज बनाया जाए। तैंतीस जजों में से अट्ठाईस जज सवर्ण हैं, ब्राह्मण जज सबसे ज़्यादा हैं, कायस्थ, क्षत्रिय और वैश्य समुदाय से लोग हैं, और जो बहुसंख्यक आबादी है वो ना के बराबर है। तो देखिए जो आदिवासी समाज है उसके लिए क्या देश की जो सबसे बड़ी अदालत है उसमें उसकी भागीदारी नहीं होनी चाहिए। आपको याद होगा पिछले दिनों supreme court ने फैसला सुनाया था कि कितने लाखों जो आदिवासी हैं उनको जंगल से बाहर करने की supreme court ने फैसला सुना दिया, और तमाम इस तरह के फैसले हम देखते हैं। तो आदिवासी समाज से जुड़ा हुआ जब मसला supreme court में जाता है तो वहां कोई जज नहीं है जो बेंच में शामिल हो और उस पर सुनवाई करे, तो वो संवेदनशीलता के साथ में उस जज में देखे और देखे कि किस तरह से आदिवासी लोगों की हकमारी हो रही है, वहां पर उसको जानने वाला कोई व्यक्ति नहीं है। तो जो भी ब्राह्मण बनिया ठाकुर समाज के जो जज हैं, हम क्यों ना कहें कि वो प्रेजुडाइज्ड हो सकते हैं दलितों के प्रति, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के प्रति, आदिवासी समाज के प्रति, ओबीसी समाज के प्रति, और वो उस तरह के फैसले दे सकते हैं। Supreme court में हम ये भी देखते हैं कि एससी एसटी ओबीसी से जुड़े हुए जितने मसले होते हैं उसमें भी किस तरह के फैसले आते हैं। आपको याद होगा एससी एसटी एक्ट को किस तरह से कमज़ोर किया गया था और उसके बाद ये कहा गया कि यदि खुले में आपको जाति सूचक शब्द नहीं कहे गए हैं, बंद कमरे में कहे गए हैं, तो उसको जातिवाद या एससी एसटी के तहत कोई उस पर अपराध नहीं माना जाएगा। और आरक्षण पर सवाल उठाया कि कब तक रहेगा, उन्होंने ये सवाल नहीं उठाया कि जाति कब तक रहेगी, लेकिन पूछा कि कब तक हम आरक्षण देते रहेंगे। तो ये बहुत सारे लोगों का आरोप है कि जो Supreme Court है वो जातिवादी है और उसमें जो कॉलेजियम सिस्टम के जरिए जो नियुक्तियां होती हैं वो भी जातिवादी रवैये के, परिवारवादी, भती, भाई भतीजावादी रवैये के तहत ही होती हैं और उसका विरोध अभी खुलकर हो रहा है। मैं आपको कुछ और ट्वीट्स पढ़ाता हूं कि लोगों ने इसके बारे में क्या लिखा है। छोटू भाई वसावा जो हैं, विधायक हैं गुजरात से, उन्होंने लिखा है कि Supreme Court के कॉलेजियम में पांच अपर कास्ट हिंदू जजों की अपॉइंटमेंट हो रही है, उसमें सिंगल एक भी शेड्यूल्ड ट्राइब का, not a single ST जज lawyer to recommend for judgeship to the Supreme Court. तो ये उन्होंने सवाल उठाया कि क्यों आदिवासी समाज का व्यक्ति वहां पर नहीं है। ये एक बड़ा सवाल बन जाता है। एससी एसटी ओबीसी समाज के सिर्फ पांच जज, जबकि सबसे ज्यादा आबादी उनकी है और जो सबसे कम आबादी के लोग हैं उनको सबसे ज्यादा प्रतिनिधित्व दिया जा रहा है। आपको याद होगा कि जो Supreme Court है पिछले दिनों वहां पर ये राष्ट्रपति जो हैं भारत के, अभी दलित राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, उन्होंने भी सवाल उठाया था कि क्यों इन इन Supreme Court के अपॉइंटमेंट में जो है उसमें आ, महिला जज नहीं है, बाकी समुदायों का प्रतिनिधित्व क्यों नहीं है। लेकिन अब उनको ये बात समझनी होगी क्योंकि ये रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बाद ही होता है। उन्हें ये रिजेक्ट कर देना चाहिए और वापस भेज देना चाहिए और ये कहना चाहिए कि आप Supreme Court में जातिवार विविधता लागू कीजिए, लैंगिक और धार्मिक समानता को सुनिश्चित कीजिए और वहां पर सभी लोगों का भागीदारी होनी चाहिए, सुनिश्चित करनी चाहिए। राष्ट्रपति से हम मांग करते हैं कि उन्हें ये लिस्ट को खारिज कर देना चाहिए। बल्कि बहुत दिनों से ये भी मांग हो रही है कि कॉलेजियम सिस्टम क्या है। देखिए आपको मैं समझाता हूँ बहुत आसान भाषा में। अगर आप हमारे देश में हैं, आप हमारे देश में चपरासी की नौकरी हासिल करना चाहते हैं, आप क्लर्क बनना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या करते हैं? आप तैयारी करते हैं, खूब पढ़ाई करते हैं, इंटरव्यू की तैयारी करते हैं, लिखित परीक्षा की तैयारी करते हैं, ऑब्जेक्टिव या फिर ऐसे टाइप जो भी सवाल आते हैं उनका जवाब देते हैं और तब जाकर एक परीक्षा पास करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है और उसके बाद फिर आपकी अपॉइंटमेंट होती है। ये एक सामान्य से चपरासी और क्लर्क की नौकरी के लिए इस देश में ज़रूरी है। लेकिन Supreme Court और हाई कोर्ट में आपको जानकर हैरानी होगी कि Supreme Court हाई कोर्ट में जज बनने के लिए कोई परीक्षा नहीं होती है।
जी हाँ, वहां पर कोई परीक्षा नहीं होती, कोई इंटरव्यू नहीं होता। supreme court के कुछ जजों ने को एक ग्रुप बना रखा है जिसको कॉलेजियम कहते हैं। पांच सात जज हैं, वो मिलके ये तय करते हैं कि किसको जज बनाना है, किसको नहीं बनाना है। तो ज़्यादातर मामलों में क्या होता है कि कुछ परिवार हैं, उनके रिश्तेदार, दादा भी जज था, पिता भी जज था, बेटा भी बन गया, पोता भी बन गया। तो ये इस तरह के माहौल चल रहा है देश की न्यायपालिका में। वो खुद ही तय कर लेते हैं, नाम भेज देते हैं सरकार को कि इनको जज बना दीजिए। तो ये मतलब हैरान करने वाली बात है। आपको याद होगा कि इस व्यवस्था से किस तरह के जज शामिल होते हैं, वो भी मैं आपको बता दूं कि आपको याद होगा कि किस तरह से वहाँ पर पिछले दिनों जो राजस्थान हाई कोर्ट में जज थे उन्होंने क्या कहा था, महेश चंद्र शर्मा ने उन्होंने क्या कहा था। उन्होंने कहा था कि मोर के आंसू पीकर जो है वो मोरनी गर्भवती हो जाती है। ये इस देश में हाई कोर्ट के, राजस्थान हाई कोर्ट के जज का ये बयान था। वो कह रहे थे कि भाई मोरनी के आंसू पीकर जो है वो गर्भवती हो जाती है। इसके अलावा मैं आपको दूसरा एक बयान सुनाता हूँ जिससे आपको और अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह से कॉलेजियम के जरिए बहुत ही अनफिट लोग जज बन रहे हैं। और ये आप बयान अगर आप देखेंगे तो ये आ, केरला हाई कोर्ट के जज थे जस्टिस वी चिदम्बरेश, उन्हों, उनका ये बयान है कि born twice due to good deeds must be at helm of affairs, Kerala high court जज ग्लोरीफाइज ब्राह्मण्स। उन्होंने कहा कि जो ब्राह्मण है वो अपने सद्गुणों के कारण, अपनी उनके अंदर अच्छाइयों के कारण दो बार जन्म लेते हैं। जन्म होता है फिर उनका जनेऊ संस्कार होता है, द्विज जो ट्वाइस बोर्न वॉल उनकी थ्योरी है। वो कहते हैं कि वो ज़्यादा सुपीरियर हैं, सबसे ज़्यादा अच्छे हैं और उनको जो है सम्मान दिया जाना चाहिए। तो आप एक अंदाज़ा लगाइए कि जब ये जस्टिस वी चिदम्बरेश वहाँ हाई कोर्ट में जज की कुर्सी पर बैठे होंगे तो उस समय S C, S T, O B C, minority समाज के लिए क्या इन्होंने कभी भलाई का काम किया होगा? क्या अपने फैसलों में ये अपनी जाति के प्रति इनका झुकाव नहीं रहा होगा? क्या ये प्रेजुडाइज नहीं रहे होंगे अपनी जाति को, जो खुलेआम कह रहे हैं अपनी जाति को लेकर? तो इस तरह के अनफिट लोग भी कॉलेजियम सिस्टम के जरिए जो है वो चुनकर आ रहे हैं, उनको हाई कोर्ट supreme court में जज बनाया जा रहा है। तो कोई कहता है कि भाई मोरनी का जो है वो आंसू पीकर जो है मोरनी वो मोर के वहाँ पर गर्भवती बन जाती है, कोई कहता है कि दो बार जन्म लेते हैं। तो इस तरह की जो बातें आ रही हैं वो अपने आप में हैरान करने वाली बातें हैं कि ये हो क्या रहा है इस देश में। तमाम लोग विरोध कर रहे हैं कॉलेजियम सिस्टम का, लगातार ये मांग हो रही है कि भाई इस देश में यूपीएससी की तरह, अब यूपीएससी में आपको आईएएस, आईपीएस, आईआरएस या आईएफएस ऑफिसर बनना पड़ता है, तो वहां पर आपको एक बाकायदा तैयारी करके लिखित परीक्षा देनी पड़ती है और फिर आपका इंटरव्यू होता है, नंबर जुड़ते हैं और फिर आपकी अपॉइंटमेंट होती है। तो क्यों ना इस देश की अदालतों में जज बनने के लिए भी ऐसी कोई परीक्षा रखी जाए। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो जो फैसले देते हैं, वो जो तय करते हैं संवैधानिक मामलों में और तमाम जो देश हित के जुड़े हुए मसले हैं उनके ऊपर जब वो फैसला देते हैं तो उसका असर पूरे देश की आबादी पर होता है। और वहाँ पर जब अनफिट लोग होंगे, अच्छे लोग नहीं होंगे, तो वो गलत फैसले भी दे सकते हैं। और तमाम अब supreme court, हाई कोर्ट के अंदर से ये आवाज़ें निकल कर आ रही हैं कि वो किस तरह की बातें करते हैं। आपको याद होगा सीजेआई रंजन गोगोई, उनके ऊपर यौन उत्पीड़न का आरोप लगा, उनकी स्टाफ मेंबर महिला ने उन पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगा। वहीं पर supreme court में कमेटी बनी, खुद ही उन्होंने जांच करी, खुद को क्लीन चिट दे दी और अब वो राज्यसभा में हैं।
उन्होंने अयोध्या का फैसला दिया था, आपको मालूम है किस तरह से चीजें बनी, और अब वो राज्यसभा में पहुंच गए हैं। तो ये एक तरीके का गठजोड़ नजर आता है जाति के प्रति और तमाम तरीके के जो लोग हैं। तो ये हमारी मांग है कि supreme court में जजों की नियुक्ति के लिए जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन जैसा कुछ यूपीएससी की तर्ज पर एक संस्था बने जो इनकी परीक्षा ले, इंटरव्यू ले और उस परीक्षा और इंटरव्यू के आधार पर उसके बाद इनकी योग्यता को जांच कर supreme court या हाई कोर्ट में जज बनाया जाए। कॉलेजियम सिस्टम को तुरंत बंद किया जाए और supreme court हाई कोर्ट में न्यायपालिका में सभी जातियों के, सभी धर्मों के, सभी लिंग, क्षेत्र, भाषा के लोगों का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। क्योंकि आप इस देश में जब कहते हैं कि विविधता में एकता है, तो वो एकता देश की न्यायपालिका में क्यों दिखाई नहीं देती? क्यों वहां सिर्फ चंद जातियों के लोग जज बनकर बैठे हुए हैं, बाकी लोग क्यों नहीं बन सकते? अभी तक भारत के इतिहास में आपको याद होगा इकलौते जो दलित चीफ जस्टिस रहे हैं के जी बालाकृष्णन, सिर्फ वही बन पाए हैं। पचहत्तरवीं अभी आज़ादी की हमने सालगिरह मनाई है। इन सालों में क्या हुआ हमारे देश में? पचहत्तर सालों में सिर्फ एकमात्र अभी तक हमारे देश में एकमात्र दलित चीफ जस्टिस बने हैं। क्यों शेड्यूल ट्राइब से कोई नहीं बना? क्यों ओबीसी समुदाय से क्यों नहीं बना? क्यों कोई एससी एसटी ओबीसी समाज की महिला वहां पर जज नहीं बनी? आज तक हमारे देश में कोई और महिला भी नहीं बनी है, हमारी तो छोड़िए कोई सवर्ण महिला भी नहीं वहां पर जज बनी है। लेकिन अभी जो अपॉइंटमेंट के लिए लोगों के नाम सुझाए हैं तो उसमें तीन महिलाओं में से दो तो ब्राह्मण, एक खत्री हैं, वो भी अपर कास्ट की तीन महिलाओं को उन्होंने सुझाया, हो सकता है वो दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस में आके जज बन जाएं। तो ये इस तरह की जो एक तरीके की कहें कि हमारे देश का जो संविधान है उसकी भावना के खिलाफ जाकर काम करने की बात है। हमारे देश का संविधान कहता है कि सबको साथ लेकर चलना है, सबका साथ होगा, सबका विकास होगा, प्रधानमंत्री जी कहते हैं। लेकिन वो इस आ, पार्लियामेंट में क्यों नहीं ये बिल पास कर देते हैं, क्यों नहीं ऐसा कानून ले आते हैं, क्यों नहीं एक ऐसे संस्थान का निर्माण कर देते हैं संसद के जरिए कि जो देश की न्यायपालिका है उसमें अपॉइंटमेंट के लिए बाकायदा ट्रांसपेरेंसी हो और उसके लिए कोई लिखित परीक्षा हो, कोई तो उसमें योग्यता जांचने का पैमाना हो, या सिर्फ एक लौता पैमाना यही होगा कि आपको आ, किसी जज का बेटा बेटी भाई भतीजा ये सब होना है और आपको जज बना दिया जाएगा। ये हैरान करने वाली बात है और हमें लगता है कि ये इस देश के लिए बहुत ज़रूरी मसला है। इस पे खुलकर इसके बारे में बात होनी चाहिए और लोगों को इसके बारे में लिखना चाहिए और supreme court को चिट्ठी लिखनी चाहिए, सीजेआई को चिट्ठी लिखिए, लिखिए, राष्ट्रपति के नाम लिखिए, प्रधानमंत्री के नाम लिखिए और ये मांग कीजिए कि हमारे देश में लोकतंत्र में सबकी हिस्सेदारी है। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि हम जो हैं राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में और इस राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में सबकी भागीदारी होनी चाहिए, तभी हमारा देश जो है वो बेहतर बन सकता है। तो ये आज का एक बड़ा मौजू सवाल है। ट्विटर पर अभी आप देख रहे हो तो आप आइए, हैशटैग कॉलेजियम, Casteist_Collegium नाम से वहां पर हैशटैग चल रहा है, लोग लिख रहे हैं। आप अपनी बात लिखें इस वीडियो के बारे में, इस जानकारी के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी जरूर लिखें और साथ ही हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो को बनाने में मेरी मदद कर रही हैं मेरी सहयोगी अजरा परवीन। अगले वीडियो में मिलते हैं साथियों।